ये क्लास टेंथ math के एक्सरसाइज सेवन पॉइंट टू का दूसरा प्रश्न है। Find the coordinates of the points of trisection of the line segament joining the points four, minus one and minus two, minus three. अर्थात बिंदुओं फोर, माइनस वन और माइनस टू, माइनस थ्री को जोड़ने वाले रेखाखंड को सम-त्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं कि यह एक पॉइंट ए है जिसका कोऑर्डिनेट फोर, माइनस वन है तथा यह एक पॉइंट बी है जिसका coordinate minus two, minus three है। अब मान लेते हैं कि यह एक रेखाखंड है जो पॉइंट ए और पॉइंट बी को मिलाती है। अब मान लीजिए रेखाखंड ए बी को सम-त्रिभाजित करने वाले बिंदु पी और क्यू है, अर्थात कह सकते हैं कि A P equals to P Q equals to Q B from the figure, और मान लेते हैं कि यह इक्वल्स टू वन। तो फिगर से हम देख सकते हैं कि बिंदु पी रेखाखंड ए बी को इंटरनली एक अनुपात दो में विभाजित करता है। तो पी का कोऑर्डिनेट जो है वह section formula की मदद से हम निकाल सकते हैं, जो कि होता है M two into X one plus M one into X two divide by M one plus M two और M two into Y one plus M one into Y two divide by M one plus M two. अब इस केस में एक्स वन का वैल्यू हो जाएगा चार और वाई वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन, एक्स टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस टू और वाई टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस थ्री और A P by P B equals to one by two, यानी कि M one by M two इस केस में हो जाएगा वन बाई टू। अब इन सभी वैल्यू को हम इस फॉर्मूला में पुट कर देंगे तो पुट करने के बाद x equals to हो जाएगा two into four plus one into minus two divided by one plus two और y का वैल्यू जो हो जाएगा वह होगा two into minus one plus one into minus three divided by one plus two. X वाले को आप कैलकुलेट करेंगे तो होगा eight minus two by three और ये बराबर हो जाएंगे सिक्स बाई थ्री, जो कि बराबर हो जाएगा टू, और y को जब कैलकुलेट करेंगे तो होगा minus two minus three divided by three, जो कि बराबर हो जाएंगे माइनस फाइव बाई थ्री, यानी p का कोऑर्डिनेट आ गया हमारे पास दो और माइनस फाइव बाई थ्री। अब q का कोऑर्डिनेट हम दो तरीके से निकाल सकते हैं, एक तो section formula की मदद से और दूसरा मिड पॉइंट फार्मूला के मदद से। तो पहले हम section formula की मदद से देखते हैं। तो इस केस में हम देख रहे हैं कि Q रेखाखंड ए बी को आंतरिक रूप से टू बाई वन यानी कि दो अनुपात एक में विभाजित करती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि A Q by Q B हो जाएगा टू बाई वन, यानी कि इस केस में M one by M two का वैल्यू हो जाएगा टू बाई वन। अब यहाँ से एक्स वन का वैल्यू हो जाएगा चार, वाई वन का वैल्यू हो जाएगा माइनस वन और एक्स टू का वैल्यू होगा माइनस टू और वाई टू का वैल्यू होगा माइनस थ्री। तो इन सभी वैल्यू को अगेन section formula में पुट करेंगे तो हो जाएगा one into four plus two into minus two divided by one plus two और y का कोऑर्डिनेट हो जाएगा one into minus one plus two into minus three by one plus two. अब x का वैल्यू होगा four minus four divided by three जो कि इक्वल्स टू हो जाएगा जीरो के, और y के वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो वह हो जाएगा minus one minus six divided by three, ये इक्वल्स टू हो जाएगा माइनस सेवन बाई थ्री, यानी कि Q का कोऑर्डिनेट हो गया शून्य और माइनस सेवन बाई थ्री। अब Q का कोऑर्डिनेट मिड पॉइंट फॉर्मूला के मेथड से भी हम निकाल सकते हैं, जो कि दूसरा मेथड है। तो जैसा कि हम यहाँ फिगर में देख पा रहे हैं कि Q P B का मिड पॉइंट है, यानी कि मध्य बिंदु है, और मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है x one plus x two divided by two और y one plus y two divided by two. तो इस केस में एक्स वन और वाई वन जो कि P का कोऑर्डिनेट होगा वह है दो और माइनस फाइव बाई थ्री, और एक्स टू और वाई टू जो कि B का कोऑर्डिनेट होगा वह है माइनस दो और माइनस थ्री। तो इस चारों वैल्यू को हम इस मिड पॉइंट के फॉर्मूला में पुट करेंगे तो हमें x मिल जाएगा two minus two by two और y का वैल्यू हो जाएगा minus five by three minus three divided by two. तो x का वैल्यू आ जाएगा जीरो और y का वैल्यू आ जाएगा minus five minus nine by six, और इसको आप सॉल्व करेंगे तो मिलेगा माइनस सेवन बाई थ्री, यानी मिड पॉइंट के फॉर्मूला से भी हमें कोऑर्डिनेट जीरो और माइनस सेवन बाई थ्री ही मिला, जो कि section formula से मिला है। तो इस तरह से हम Q के वैल्यू को दो तरीके से निकाल सकते हैं। तो हमें यहाँ पर P और Q का वैल्यू मिल गया जो कि रेखाखंड A B को समत्रिभाजित करती है, यानी कि तीन बराबर भागों में विभाजित करती है।